नमासकार दोस्तों, ग्लोबल पूर में आपका स्वागत करता है। आज मैं तिर्भूज का छेतरफल निकालने के लिए सिखेंगे, डिटर्मिनान की मदद से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, तिर्भूज का छेतरफल कैसे निकाला जाता है। तो देखे, तो इसके लिए क्या करना है, टेंथ क्लास में आप परहे हैंगे, तिर्भूज का छेतरफल कोडिनेट जो इमेटरी में, तो तिर्भूज का छेतरफल निकालने के से निकालेंगे। तो माल लिए कि A, X1, Y1, B, X2, Y2 और C, X3, Y3 तिर्भूज का सीर्स हैं, तब दस्मम याद कीजिए परहे हैंगे कि तिर्भूज ABC का छेतरफल हाफ X1 into Y2 minus Y3 plus X2 into Y3 minus Y1 plus X3 Y1 minus Y2 ये सुत्र दस्मम परहे हैंगे। तो इसी को जब डिटर्मिनांट के रूप में लिखते हैं तो कुछ इस तरह से होता है, तो आप इसको अपना हल करके देखेगा, यही फिर प्राफ्ट हो जाएगा, इसलिए डिटर्मिनांट की सायता से भी हम किसी तिर्भूज का छेतरफल आसानी से निकाल सकते हैं, तो क कुछ बेसिक चीज देखें, इसमें नोट में लिखें कि छेतरफल हमेशा धनात्मक रासी होता है, इसलिए इसका केवल मापांक मान ही लेते हैं, मतलब अगर माइनस में अगर निकल जाए, डिटर्मिनांट का मान और छेतरफल निकाल रहे हैं, तो उसको पलस में ही लेंग दूसरा है कि, जब तीनों बिन्दो सनरेखी हो, तो छेतरफल का मान सुन्ने होता है, अर्थात एक ही रेखापर हो तो तिर्भूज बनेगा ही नही के तो छेतरफल सुन्ने हो जाए सब्सक्राइब दोनों लेते हैं तो देखें एक जम पल्स डिरेक्स समझते हैं निमलिखित बिंदूओं से बने तिर्भुज का छेत्रिफल ग्याद करें इसमें हम चार सवाल लिए हैं लेकिन इसमें समकेवल एक सवाल का सुल्व करेंगे बाकी बात तीन आप फूद कर सब्सक्राइब लिए तो इसको मान लिए ए और इसको माले सी तो एरिया आप ट्रेंगिल कैसे निकालेंगे तो यहाँ देखिए यहां जात्यक्राइब लिखें हैं हाफ x1 y1 x2 y2 x3 y3 और इधर 1111 लिख दिये तो उसी तरह यहाँ जब लिखेंगे इसको डिटर्मिनान्ट के रूप में तो कुछ इस तरह सोगा हाफ x1 minus 2 y1 y1 x1 y1 तो इसके बाद 3 3 2 और minus 1 minus 8 111 लिख दिये तो यह हाफ तो पहले से इसको खोलिए करेंगे तो दो एक आहीं दो मैनस मैनस प्लस हो जाएगा आठ यहां होता है मैनस लेकिन पहले से मैनस है इसलिए प्लस हो गया तीन लिए इसके रो कॉलम डिलिट हो गया तो तीन एक आहीं मैनस होता है यह देखे खुद मैनस हो गया तो इसलिए प्लस हो गया यह प्लस एक इसके रो कॉलम डिलिट आठ तीया 24 मैनस 24 यहां दिखे हो गया प्लस दो हो गया इसको जब हल किये तो हो गया यह 8 2 10 मैनस 20 हो गया और 3-4 चारतिया वारह हो गया माइनस चोवी पलस दो मैंनस बाइस मैंनस बाइस हो गया इसको हल किए मैश् numéro त्ीस हुआ कट के हुग्या मैश garbage लेकिन छेतर फ़ल का मौन हमेशा प्लस लेंगे इसलिए इसको हम पलस 15 लिखेंगे तो वार गी काई तीन जो बाचा है आप खुद करिएगा और हमें कमेंट में इसका आंसर बताईएगा कितना होता है देखें क्वेस्चन नमर्टू क्वेस्चन नमर्टू है कि दिखलाईए कि बिंदू ए बी और सी सन्रेखी है तो सन्रेखी के लिए क्या हमने बताएगे जब तीन बिंदू सन्रेखी हो तो छेत्रफल कामान सुन्य होता है कहने करत्वा इसका हमको छेत्रफल निकालके सुन्य दिखा देना है तो सन्रेखी हो जाएगा चलिए हम पहले जो दिया है बिंदू हम लिख लिए ए बी सी एरिया अप ट्रेंगिल ए बी सी हाफ देखिए इसको लिख लिए एकस वन वाइवान उसके बाद एकस टू वाइटू और एकस त्री वाइट्री लिख लिए 111 लिख दिश्कों सॉल्व करेंगे तो देखिए इसमें थोरा सा अगर लोजिक लगाएंगे तो क्या करना है हम क्या कि और इसको कॉमन ले लेंगे तो 111 बचेगा तो दो को कॉलम बराबर हो जाएगा तो जिरो हो जाएगा तो वही किये हैं c1 tends to c1 plus c2 तो एरिया फ्रेंगिल abc equal to हो जाएगा half a plus b plus c a plus b plus c a plus b plus c और इधर b plus c c plus a और a plus b है और 111 होगा है तो हाफ ए प्लस बी-प्लस सी कोमान ले लिये तो अंदर में वच गया one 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 b-plus c, c plus a a makeup a plus e plus c देखिए दो को कॉलम बराबर तो मैं इस लिए इस लिए इस काम भन हो गया सुन्य और सुन्य गुना कुछ भी करेंगा सुन्य तो तीनों एरिया और तिरंगिल निकल गया सुन्य इसलिए विंदू ए बी और सी जो है कॉलिनियर अनिकी सनरेखी होगा तो प्रूप्ड हो गया कुछ नमर तीसरा देखें इसमें किसरा क्या है तीसरा लिए है कि पर्तेक में के का मान निकालें यदी तिर्भूजो का छेतर फल तीन चार वर्ग इकाई है जहां बिंदू निमलिखित है इसमें भी हम दो को सवाल लिए हैं इसमें से एक को सौल्व करेंगे दूसरा आप यहां तिर्भूज का छेतर फल पहले सदिया है हम यहां क्या लिखेते हैं यहां लिखेते कि यदि छेतर फल दिया रहे है तो उसमान के साथ धान और रिन दोनों चिन लेते हैं तो वही करेंगे यहां छेतर फल आपको चार दिया है तो इसका दोनों चिन अम लेंगे पहला हिसाब को हम स्वल्ब किये है पहला हिसाब को दुसरा को कर ली जगा खोई तो area of triangle equal to दिया है आपको plus minus 4 ले लेंगे अब half यहाँ लगाई है x1 y1 अनि k0 x2 y2 अनि 4 0 x3 y3 अनि 0 और 2 इधर 111 equal to plus minus 4 इसको पेंड किजिए determinant को तो half को इधर कर दिजिए यह हो जाएगा minus minus plus 8 हो जाएगा तो k, k लेंगे तो row column delete हो गया 0 minus 2 पसका दो माइनस 0 तो इसका row column delete यह हो गया 4 minus 0 पलस 1 लेंगे तो इसका row column delete यह हो गया 8 गाटा 0 तो बराबाबा एकवल में है पलस minus 8 यह हो गया इस जगा हो गया तो यह हो गया मैनस 2K यह 0 हो गया टोटल इसलिए नहीं लिखे हैं इसको देखे, एक गुना 8 करेंगा 8, equal to plus minus 8 minus 2K plus 8 equal to 8, और एक बार ले लिए minus 2K plus 8 equal to minus 8, तो इसको क्या किजेगा इधर plus है, इधर कर दिया minus हो गया, यह भी देखे, minus इधर कर दिया, minus हो गया 8 में साथ घट गया, 0 और यह दोज है, और minus 2 into में, तिधर divide हो गया तो 0 बाटे minus 2, और यह 0 बाटे minus 2, equal to 0 हो गया इधर minus 8 और यह plus है, तिधर minus 16 हो गया बाटे हो गया minus 2 यह आठ पर में कट गया, और minus minus कट गया तिधर plus 8 हो गया, तो हैंस के का मन हो गया, 0 और plus 8 हो गया यह question और लेते हैं, इसमें सारनिक का पर्योग करके 1, 2 और 3, 6 को मिलाने वाली रेखा का समीकरन ग्याद करें, तो देखें कैसे करेंगे तो मान लिए कि बिंदू 1, 2 और 3, 6 को मिलाने वाली रेखा पर इस्थित बिंदू x, y है, तो देखें, एक मिलाने वाली रेखा पर इस्थित है, इसलिए तीनो बिंदू एक ही रेखा पर हो गया और एक ही रेखा पर हुआ तो तीनो संडेखी होगा और संडेखी होगा तो तीनो बिंदू संडेखी है इसलिए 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 तीनो बिंद दो लेंगे तो मैनस दो इसकी रो कॉलम डिलिट हो गया तो 3 मैनस एकस प्लस एक लेंगे तो इसकी रो कॉलम डिलिट 3y और इधर हो गया मैनस 6x इकोल टो 0 इसको अपन किजिए 6 हो गया मैनस y 6 मैनस मैनस पलस 2x ये 3y और मैनस 6x इकोल टो 0 तो 6 6 कट गया पलस मैनस था 3y अनिक मैनस 6x और पलस 2x तो मैनस 4x 3y और मैनस हो गया y तो मैनस 2 कौमन यहां से ले लिए तो हो गया 2x मैनस y इकोल टो 0 तो इसको इधर कर दीजिए तो हो गया 2x मैनस y इकोल टो 0 यही वा फाइनल समिकरन आपका अंसर हो गया थेंक्यू वाचिंग फोर दिस वीडियो